सो हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शाहरुख खान का movie dunki movie हाल ही में रिलीज होने वाला था। तो फिलहाल दोस्तों आज इस movie को रिलीज कर दिया गया, यानी कि इक्कीस दिसंबर को dunki movie को रिलीज कर दिया गया है। और ये movie रिलीज होते हुए पूरे बॉक्स ऑफिस पर कमाल और धमाल मचा रहा है। सो दोस्तों शाहरुख खान का ये movie तीसरा movie होगा, यानी कि एक साल में ये movie तीन movie को रिलीज कर चुका है, जो कि दो movie पहले ही ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर हो चुका है। और ये movie तीसरा movie भी ब्लॉकबस्टर movie होने के चल हो चुका है, जो कि शाहरुख खान का movie पठान और जवान movie पूरे तरीका से बॉक्स ऑफिस पे तहलका और गदर मचा के रख दिया है। सो दोस्तों आज इक्कीस दिसंबर और dunki movie को रिलीज कर दिया गया और ये movie भी अच्छा खासा प्रदर्शन कर रहा है बॉक्स ऑफिस पे और एक नया रिकॉर्ड को क्रिएट कर रहा है। सो दोस्तों कुछ दिनों से बॉलीवुड movie और हॉलीवुड movie में काफ़ी ज़्यादा हो रहा था कंपैरिजन और हॉलीवुड movie बहुत ज़्यादा कमाई कर रहा था, लेकिन हॉलीवुड movie नहीं कर पा रहा था। लेकिन फ़िलहाल ये movie रिलीज होते ही अभी एक साल के अंदर में चार चार movie है जो कि बॉक्स ऑफिस पे कमाल और धमाल मचा कर रख दिया, जो कि Gadar movie, Animal movie, Pathaan movie, Jawan movie, ये सब movie बॉक्स ऑफिस पे रिलीज हुआ और 500 करोड़ ज़्यादा की कमाई करके एक नया रिकॉर्ड क्रिएट कर लिया और बहुत ज़्यादा कमाई करके एक नया रिकॉर्ड क्रिएट करा। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे dunki movie का पहले दिन का इंडियन box office collection और world wide box office collection और जानेंगे क्या कितने दिन एक दिन में कितना ज़्यादा कमाई कर रहा और कौन कौन movie का रिकॉर्ड तोड़ रहा। सो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक बने रहेगा, सारी बातें आपको अच्छे समझ में आ जाएगी। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी को ऑल पर सेलेक्ट करें ताकि कोई वीडियो बना सबसे पहले आप तक पहुंचे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस movie को डायरेक्ट करे राजकुमार हिरानी, जो कि लगभग लगभग 120 करोड़ की लागत में ये movie बन रहा है। इसमें शाहरुख खान के साथ तापसी पन्ना, विक्की कौशल और बहुत सारे मल्टीकास्ट लीड रोल करते हुए नजर आएंगे। बात करें इस movie की स्क्रीन की वजह, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये movie ड्रामा और एक्शन थ्रिलर movie है और हर एक ड्रामा movie को कम स्क्रीन पर रिलीज किया जाता है और ये movie को इंडिया में चार हज़ार स्क्रीन पर रिलीज किया गया है और पूरे वर्ल्ड वाइड में लगभग लगभग चौवन सौ स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। लेकिन इतने कम स्क्रीन को मिलने की वजह से भी ये फिर भी movie काफ़ी ज़्यादा कमाई कर रहा है और एक नया रिकॉर्ड क्रिएट कर रहा है। सुबह की ऑक्यूपेंसी लगभग लगभग ये movie का तैंतीस परसेंट से ज़्यादा देखने को मिल रहा है और शाम की ऑक्यूपेंसी लगभग लगभग साठ से सत्तर परसेंट की हो जाएगी। तो यानी कि आज पहला दिन है तो आज हल्का फुल्का कमाई कम करने देखने को मिलेगा, क्योंकि आज इक्कीस दिसंबर और कल है बाईस, यानी कि बाईस दिसंबर को सलार movie भी रिलीज होने वाला और दोनों movie का क्लैश हो जाता तो अच्छी खासी कमाई में ग्रोथ देखने को नहीं मिलती। इसी वजह से ये movie आज इक्कीस दिसंबर को रिलीज हुआ। तो बात की movie के पहले दिन की, तो आज सुबह की ऑक्यूपेंसी से ये movie पहला दिन इंडिया से लगभग लगभग इकतालीस करोड़ की कमाई कर रहा है और पूरे वर्ल्ड वाइड से पचासी करोड़ से भी ज़्यादा कमाई कर रहा है और एक नया रिकॉर्ड क्रिएट कर रहा है। सो दोस्तों आप लोग किनके फैन हैं कमेंट करके बताइएगा। ये थी एक छोटी सी कंपेरिजन वीडियो, आप लोग कैसा लगता है कमेंट बताइएगा। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर से मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।